नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sports Yaari और मैं हूं धीरज। आप भी ये वर्ल्ड कप देख रहे होंगे, एंजॉय भी कर रहे होंगे। कभी मैचेस होते हैं, कभी बारिश होती है, कभी अपसेट होते हैं। अभी एक अपसेट का आपने देखा ही होगा, England एक बहुत बड़े अपसेट का शिकार हो गई है। अब अपसेट के बाद जो है ना, England के लिए जो कह सकते हैं ना वर्ल्ड कप का जो सिनेरियो है सेमीफाइनल्स में जाने के लिए, वो थोड़ा पेचीदा हो गया है। और अब कहीं ना कहीं मैं आपको एक बात बता दूं, England Australia से भिड़ने वाली है 28 अक्टूबर मेलबर्न। और आप समझ सकते हैं यार, England वर्सेस Australia मतलब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। मेलबर्न एक ऐसा स्टेज जहां आप सभी को याद होगा इंडिया वर्सेस पाकिस्तान जब मेलबर्न में भिड़े, वो जो हाई इनकाउंटर मैच हुआ, सस्पेंस, थ्रिलर, कभी नर्व्स इधर उधर, उम्मीद है यहां भी वो सारी चीजें देखने को मिल सकती हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है, Australia, आप सभी को पता है जब वर्ल्ड कप स्टार्ट हुआ तो Australia न्यूजीलैंड से अपना पहला मुकाबला बड़े मार्जिन से हार गई, जिसके बाद उनका नेट रन रेट काफी पीछे चला गया। अब England के साथ भी ऐसे ही कुछ हो गया है। England पहला मैच तो अफगानिस्तान के यहाँ तो जीत गया जिस तरह, पर सेकंड जो उनके साथ अपसेट कर दिया आयरलैंड ने डकवर्थ लुईस के तहत, वो जो पांच रन से वहां पे उनको करारी हार झेलनी पड़ी, उसके बाद अब वो भी पीछे लग गए। अब बड़ी दिक्कत की बात यह हुई है कि England और Australia, अभी जो सिनेरियो दिख रहा है इसमें से लग रहा है कोई एक ही टीम आगे जाएगी। अब देखते हैं आगे क्या होगा, पर इन सब के बीच पता है एक चीज क्या हुई है, एक बहुत बड़ी दिक्कत सामने आ गई है जो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच से पहले चल रही थी। अब आप सोच रहे हो क्या, तो चलिए आपको स्क्रीन पे दिखाते हैं कि ये दिक्कत है क्या। तो ये दिक्कत है वेदर की। वेदर ही जैसे आज कह सकते हैं ना, England को जिस वेदर ने डुबो दिया थोड़ा सा आप कह सकते हैं, अगर शायद वो उस वक्त बारिश नहीं होती तो शायद वो जीत भी सकते थे, पर कहते हैं ना वेदर ने काम बिगाड़ रही और इस वर्ल्ड कप भाई ये वेदर बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली है। अब ये देखिए Australia वर्सेस England 28 अक्टूबर को मुकाबला, मुकाबला भी वहीं जहां इंडिया और पाकिस्तान खेले थे मेलबर्न में, जहां एक लाख की पब्लिक आती है, वहां पे ये मुकाबला होगा। और अब देखिए सबसे बड़ी दिक्कत ये है, पहले जब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान हुआ था तब भी रेन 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 दिखा रहा था। अब 28 तारीख को ये मुकाबला है, 90% चांसेस हैं यहाँ रेन के, और अगर 90% चांसेस रेन के होते हैं तो ये दोनों टीमें फिर पॉइंट्स शेयर करेंगी, क्योंकि अब जो दोनों टीमें हैं अपने आगे किसी भी मुकाबले को हार नहीं बर्दाश्त कर सकती हैं। आपने Australia को देखा जिस तरह उन्होंने श्रीलंका को हराया वो काबिल तारीफ था, वहां पे मैक्सवेल के रन्स अच्छे आए, स्टोइनिस ने जो कह सकते हैं ना ऑस्ट्रेलियंस के पहली बार किसी ने इतनी तेज 50 मार दी, तो आप सोच ही सकते हैं कि किस तरह के अभी हालात है वर्ल्ड कप में। और दोनों में से जो भी टीम हारेगी फिर सबसे दिक्कत ये होने वाली है कि सिनेरियो ये बनेगा कि वो दूसरे पे डिपेंडेंट हो जाएंगे। और आप सभी को पता है यार, जब आप कभी वर्ल्ड कप में दूसरे पे डिपेंडेंट हो जाओ तो फिर आपकी नैया टाइटा फिस हो जाती है। जो लास्ट वर्ल्ड कप 2021 में इंडिया के साथ भी हुआ था, अपने दोनों मुकाबले स्टार्टिंग के हार के, फिर आप इधर उधर डिपेंडेंट हो, फिर मुश्किल पड़ जाती है। अब देखना होगा कि 28 अक्टूबर को मुकाबला होगा या बारिश होगी, क्योंकि बारिश भी ऐसी है ना, होगी या नहीं होगी ये तो वेदर आप भी देख रहे हो, कभी हो रहा है कभी नहीं हो रहा है। पर उम्मीद करेंगे कि ये जो मुकाबला है वो हो, और अगर आपने अगर अभी तक Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।